Hello दोस्तों, MEENU MARWADI RASOI में आप सभी का स्वागत है। आप सभी के लिए बहुत ही अच्छी विंटर स्पेशल रेसिपी लेके आई हूँ, वो है हलवा। हलवा सर्दियों में सभी को बहुत ही अच्छा लगता है, लेकिन आज हम बनाएंगे स्पेशल हलवा। केवल ये सर्दियों में ही बनाया जाता है, वो है sweet potato halwa. वो आज हम थोड़ा अलग तरीके से बनाएंगे, तो इसमें ना तो हम चीनी डालेंगे ना बूरा डालेंगे, और इसे डायबिटीज़ वाले भी आराम से खा सकेंगे और ये बहुत ही टेस्टी बनाएंगे। तो उसके लिए दोस्तों आप वीडियो को पूरा देखना, और वीडियो अच्छा लगे तो अपने दोस्त फैमिली के साथ इसे ज़रूर शेयर करना, और जो भी इस चैनल पर नए तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना। तो चलिए शुरू करते हैं आज की ये रेसिपी। तो यहाँ पे देखिए मैंने दो किलो शकरकंदी ली है और इसे अच्छे से तीन चार बार वॉश कर लिया है कि हम इन्हें उबलने के बाद वॉश नहीं करेंगे। तो ये देखिए मैंने अच्छे से वॉश कर लिया। इन पे बहुत सारी मिट्टी लगी हुई होती है, तो इन्हें बहुत अच्छे से रगड़ रगड़ के वॉश करके कुकर में एक सीटी दिला लेंगे। तो ये देखिए मैंने एक सीटी दिला ली कुकर के अंदर। जब ऊपर से हम इनके ऊपर पानी डालेंगे तो एकदम फीकी फीकी सी हो जाएगी सारी शकरकंद। तो अब इनके सारे छिलके हटा लेंगे और छील के एक बड़े बर्तन के अंदर रख लेंगे। ठंडे होने के बाद छील लेंगे इन सभी को। तो ये देखिए ठंडी होने के बाद मैंने सभी को छील लिया है शकरकंद को। देखिए इन पे बिल्कुल भी गंदगी नहीं है। अब एक बड़ी सी कढ़ाई लेंगे, कढ़ाई के अंदर इसे डाल देंगे और इसे घोटनी से मथ लेंगे। आप चाहे तो और किसी चीज़ से भी अच्छे से इसे मथ लेंगे। अच्छे से मथने के बाद यहाँ पे हम गैस को ऑन कर देंगे। तो गैस को मैंने यहाँ पे लो फ्लेम आंच पे ऑन कर दिया है। ये अच्छे से घुट भी जाएगी और बनती भी रहेगी। तो यहाँ पे हम डाल देंगे आधा लीटर दूध। दूध गरम ठंडा दूध है, कच्चा दूध नहीं डालना है यहाँ पे। आप चाहे तो दूध थोड़ा ज़्यादा और भी डाल सकते हो, लेकिन मैं कम क्यों डाली हूँ आगे वीडियो में बताऊंगी आपको। तो ये देखिए यहाँ पे लिया मैंने आधा गिलास पानी का, लगभग वजन में होगा डेढ़ सौ ग्राम से दो सौ ग्राम के बीच में होगा पानी। और ढाई सौ ग्राम लिया मैंने गुड़, और इसको गुड़ को पिघला लेंगे पानी के अंदर। बस इतना ही पकाना है कि गुड़ अच्छे से पिघल जाए, इससे ज़्यादा नहीं पकाना है। तो एक छन्नी लेंगे, गुड़ हमारा अच्छे से पिघल चुका है और इस हलवे के अंदर ये गुड़ वाला पानी डाल देंगे। तो इसलिए मैंने दूध थोड़ा कम डाला था क्योंकि ये गुड़ का पानी भी हमें इसके अंदर डालना था।
इसे अच्छे से मिक्स करेंगे और एकदम ये गाढ़ा सा हो जाए तब तक इसे पका लेंगे। तो ये देखिए अच्छे से गाढ़ा सा हो चुका है, ना बहुत ज़्यादा गाढ़ा है ना बहुत ज़्यादा लिक्विड है, ऐसा ही होना चाहिए हलवा। और ये पक चुका है और इसमें मनपसंद अपने ड्राई फ्रूट्स डाल देंगे, कम ज़्यादा जो भी आपको पसंद हो वो। और डेढ़ चम्मच डाल देंगे इलायची पाउडर। इलायची पाउडर ज़रूर डालें यहाँ पे आप। आप चाहें तो यहाँ पे खोया भी डाल सकते हो थोड़ा सा सिकाई करके। तो यहाँ पे दो चम्मच हम देसी घी डाल देंगे। घी से अच्छा सा फ्लेवर तो आएगा और हलवे में अच्छी सी शाइनिंग भी आएगी। ये ऑप्शनल है, घी डालना चाहते हो तो डाल दीजिए, नहीं भी डालना चाहते हो तब भी हमारा हलवा अच्छा बनेगा। बिना घी के भी ये बन जाता है बहुत ही टेस्टी। और ये लीजिए हमारा हलवा बनके तैयार है। एक बाउल के अंदर मैंने इसको निकाल लिया है। और ये लीजिए दोस्तों हमारा sweet potato halwa बनके तैयार है, शकरकंदी का हलवा बनके तैयार है। और हमने केवल इसे बहुत ही आसान तरीके से बनाया है और बहुत ही टेस्टी भी बनता है इस तरीके से, आसान भी है और टेस्टी भी है। और इसे बच्चे से लेके बूढ़े तक सभी को खिलाया जा सकता है, छोटे बच्चों को भी इसे खिलाया जा सकता है। बहुत ही टेस्टी होता है, बहुत ही गुणकारी है और किसी तरीके का कोई नुकसान नहीं पहुंचाता है। बहुत ही गुणकारी हलवा है। तो इन सर्दियों में आप सभी इसे ज़रूर बनाइए। अगर आप सभी को मेरी रेसिपी अच्छी लगी हो तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। और वीडियो पसंद आए तो इसे like share करें। और आप सभी से एक निवेदन है कि चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर करके सपोर्ट करें। वीडियो देखने के लिए दिल से धन्यवाद। मिलते हैं फिर अगली ऐसी एक नई रेसिपी के साथ।